महाराष्ट्र में खरीफ सीजन का प्याज अब खत्म होने की कगार पर है। मंडियों में इसकी आवक काफी कम हो गई है, जबकि रबी सीजन का प्याज आना शुरू हो गया है। जैसे ही नए प्याज की आवक बढ़ी, दाम कम हो गया और इससे किसानों की परेशानी बढ़ गई है। सरकार ने 31 मार्च तक निर्यात बंद किया हुआ है। किसान इस असमंजस में है कि लोकसभा चुनाव के दौरान पता नहीं 31 मार्च के बाद प्याज का निर्यात खुलेगा या नहीं, क्योंकि जब सामान्य समय में सरकार ने उपभोक्ताओं के सामने किसानों की परवाह नहीं की तो क्या चुनाव के समय कर पाएगी, जबकि प्याज की महंगाई से सरकार को बहुत डर लगता है। हालांकि अब तक सरकार ने कोई ऐसा संकेत नहीं दिया है कि निर्यात बंदी खत्म होगी या नहीं। देश का सबसे बड़ा प्याज उत्पादक महाराष्ट्र है, जहां पर देश के कुल उत्पादन का लगभग तैंतालीस फीसद प्याज पैदा होता है। वहीं महाराष्ट्र राज्य में तीन सीजन में प्याज का उत्पादन किया जाता है, जिसमें से सबसे महत्वपूर्ण रबी सीजन है, क्योंकि इस सीजन के ही प्याज को आगे स्टोर करके रखा जाता है, जो कि दिवाली तक चलता है। ऐसे में खरीफ सीजन का प्याज कम होता है और यह स्टोर करने लायक नहीं होता। अब रबी सीजन के प्याज निकलना शुरू हो गया है, लेकिन निर्यात बंदी की वजह से दाम नहीं मिल पा रहा। उधर कांदा उत्पादक संगठन महाराष्ट्र के अध्यक्ष भारत दिघोले का कहना है कि पहले 40 फीसद export ड्यूटी और फिर निर्यात बंदी की वजह से पूरा खरीफ सीजन बर्बाद हो गया। किसानों को औने पौने दाम पर प्याज बेचना पड़ा। हर किसान का तीन लाख रुपए से अधिक पैसा एक ही सीजन में मर चुका है, क्योंकि उत्पादन लागत नहीं निकली, न तो किसानों को राज्य सरकार से कोई आर्थिक मदद मिली। इसीलिए किसानों ने रबी सीजन में प्याज की खेती कम कर दी। अब सरकार से अपील है कि 31 मार्च से पहले वो निर्यात फिर से खोल दे, ताकि रबी सीजन का प्याज बर्बाद ना हो। अगर निर्यात नहीं खोला गया तो प्याज की खेती और कम हो जाएगी, जो कि देश के लिए अच्छा नहीं होगा। Bureau report, market times TV.